प्रद्धाने विमुखे अप्य श्रिनवती या श्चोपदेश शिव नामा पराधा जो पद्म पुराण से लिया गया है। सिर्फ बांगला में और यहां जो वीडियो वन रहा है वो हिंदी में बन रहा है। तो इसका अर्थ है हरी नाम की महिमा का गुनकान उन लोगों को बताना जिनको जिनकी भगवन नाम में शद्धा नहीं है। यह एक अपराध है। तो हम तो प्रचार करते हैं तो हर विक्ति को प्रचार करने की इच्छा होती है और हर विक्ति को हम चाहते हैं। भगवान का नाम जपे। नाम जपने तब ठीक है हम उसको नाम दे सकते हैं। पर हरी नाम का जो गूड़ अर्थ है। और उसका जो गुनगान शास्त्रों बताए गया है। वो हमें वैसे लोगों को नहीं बताना है जिनको थोड़ा भी विश्वास नहीं है। भगवान के उपर या हरी नाम के महिमा का थोड़ा भी बहत वह नहीं जानते हैं। मजाक बनाते हैं। शास्त्रों का मजाक बनाते हैं। ऐसे जो लोग हैं उन्हें हमें नहीं बताना है। तो देखिए आरिदाश ठाकुत क्या कह रहे है। पहरे गुंगान करते हैं चैतने महाप्रभु और अद्वईत आचारिय और बाकी सारे शिवास ठाकु यत्यादी का गुंगान करते हैं। फिर दोनों हाथ जोड़का हरिदाश ठाकुत कहते हैं कि अब मैं अगला अपरात बताता हूं। फिर इसके बाद हरिदाश ठाकुत कहते हैं चैतने महाप्रभु को यह कह रहे हैं। जिनके रिदय में हरी नाम के प्रतिश्रब्धा का उदय नहीं हुआ है। वह हरी नाम के महिमा का श्रवन करने के योग्य पात्र नहीं है। ठीक है न। किसी के भी सामने कोई भी चीज नहीं बढ़ाया सकता है। उसका एक हिसाब किताब होता है। जैसे शुक्देव वह स्वामी ने पूरा भागवतम सुनाया पर राधा रानी का नाम नहीं लिया। कई बार लोग चर्चा करते हैं कि बताओ मुझे कहा है राधा रानी का नाम। पूरे शुमत भागवतम में कही राधा राधा नाम नहीं है। और तुम लोग राधा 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 करते हैं। ऐसा कुछ लोग बोलते हैं। लेकिन जो आचारेगण हैं। जो वहाथी उच्चकोटी के वैशनव हैं। उन्हें पता है कि उन्होंने कैसे बोला। राधा रानी का नाम बोला भी और नहीं भी बोला। और नहीं बोला। तो जो गुर्टतवा है वो हमें सब को नहीं बताना चाहिए। क्योंकि वहाँ पे उसका अपमान हो जाता है ठीक है ना हरी नाम का अपमान भगवान का अपमान शास्त्रों का अपमान बड़े बड़े वैश्नवों का अपमान तो अपमान करने से जो व्यक्ति अपमान कर रहा है वो तो पापी है ही उसको तो अपरात होगा ही लेकिन यदि हम सुन रहे हैं तो हमारे उपर भी कुछ न कुछ उसका प्रभाव पढ़ेगा और अब रात के हम भी भागिदार हो जाएंगे इसी दिए हम ऐसी गलती नहीं करने चाहिए अच्छे परिवार में जन्म, सत्कूल, ज्यान, बल और धन व्यक्ति को हरिनाम में अधिकार प्रदान करने में समर्थ नहीं है सही बात है ऐसा नहीं है कि कोई वित्ति बहुत उचे खांदान में जन्म लिया है या बहुत पढ़ा लिखा है बहुत इक्रिष्टी से या बहुत सुंदर है बहुत पैसे वाला है तो उसको हरिनाम का अधिकार हो गया ऐसा नहीं है हरिनाम में दृड़ श्रद्धा ही व्यत्ति को हरिनाम के महिमा का श्रवन करने के योग्य बनाती है और इसका वर्नन सारे शास्त्रों में है जब हमारे अंदर नाम के प्रति कुछ श्रद्धा विश्वास और प्रेम उत्पन होगा पुर्वजन के संसकारों के कारण या वर्तमान पड़िस्थिती जो हमारे चारों तरफ है उनके कारण तो हम इसके लायक बनेंगे कि हम हरिनाम के बारे में सुन सके हरिनाम के महिमा के बारे में सुन सके सादु जन उस व्यक्ति को हरीनाम प्रतायण नहीं करते हैं जिसके रिदन में शर्दा का उद деле नहीं हुआ हो यही एक वैश्णों का उजित आचरण है ठीक है शर्दा ही व्यक्ति को यही हरीनाम की प्राप्ति होती है तो उसका वह क्या करेगा अनादत करेगा यह सारे शास्त्र केंते हैं सुवर को रत्न देने से वह उसका चूर्ण करके मिट्टी में डालेगा और बंदर को कपड़े पहनाने से वह उसे पाड़ देगा सच बात है जो जिसके योग्य होता है उसको चीद देनी चाहिए हम अगर सोचें बंदर अरे बंदर नंगे वदन घूम रहा है तो कपड़े पना दे पर बंदर को क्या पता एक श्लोक भी एक कहवत भी है बंदर क्या जाने अद्रक का स्वार तो एक लीला में हां हनुमान जी चीद समोचा मोटी औनको मोटी मैं बागवान की और म में फूर द्रक तो बंदर क्या जाने अद्रक का स्वार या बंदर क्या करेगा कपड़े पहन के वो कपड़े को फार देगा इसी तरह सुवर क्या करेगा अब उसको रत्म भी दिये तो तोड़ तोड़ के मिट्टी में मिला देगा तो यदि किसी ऐसे विक्ति को हरी नाम दिया हमने हरी नाम के महीमा का गुनकान किया तो उसकी कदर वो नहीं करेगा क्योंकि उसको हरी नाम में थोड़ी भी रूची नहीं है और उसके उपर विश्वास नहीं है हरी नाम के महत्व को थोड़ा भी नहीं जानता है उल्टा वो अपमान करेगा अनादर करेगा यदि उसी प्रकार श्रद्धा ही व्यक्ति का नाम प्राप्त करके अपराधी होकर नश्ट हो जाते हैं और साथ ही साथ गुरु को भी अवक्त बना देते हैं बहुत अच्छी बात है प्रचार करते समय ये ध्यान लखना बहुत जरूरी होता है कि जिस व्यक्ति के रिदे में थोड़ा सा वी अंकुर है यदि उसके पास वैशनों के लिए श्रद्धा है यदि उसके पास शास्त्रों के लिए श्रद्धा है यदि उसके पास भगवान के लिए श्रद्धा है गुरु के लिए श्रद्धा है कहीं एक जगह भी अगर शर्दा है ऐसा निकिस सब में उसकी शर्दा हो हो सकता है उसकी शर्दा किसी एक जगह पर है गुरु के प्रती है, भगवान के प्रती है हरी नाम के प्रती है, शास्त्र के प्रती है धर्म के प्रती है कहीं अगर उसकी शर्दा है तो उस श्रद्धा को पकड़के दूसरे श्रद्धा को बढ़ाया जा सकता है लेकिन यदि उसके पास कहीं भी श्रद्धा नहीं है तो फिर उसको प्रीच करना ही वेकार है उससे क्या होगा जो प्रीचर हैं जो प्रचारक हैं उनके उपर भी असर पड़ेगा हो सकता है उनकी भक्ती भी समाप्त हो जाए हो सकता है उन्हें अपराद अपराद लगे उस विक्ती का असोशिशन करने से या उसके मुख से गलत चीजें सुनने से इसी लिए प्रचारा को ये दिहान देना अतिया वश्यक है कि हम जिसको प्रचार कर रहे हैं उसको कितना कितना प्रचार करें कितना डोस दें प्रसाद हम सबको दे सकते हैं या मंदिर भी हम सबको ला सकते हैं पर गुड तत्व हम सबको नहीं बता सकते हैं यदि कोई प्रचारक सुन रहे होंगे तो प्लीज इस पर ध्यान देजिएगा यदि श्रदाहिन व्यक्ति शठता पुर्वक वैशनों के समीप जाकर उनसे हरी नाम की याशना करता है तब सादू पूरुष उसके छल युक्त वाक्य को समझ जाते हैं उसे वे कदापी हरी न बते चाएकना बदार नहीं करनेद यहाँ पर हरी नाम जो बताया जा रहा है वह है धिक्षा है गुरु जब दिक्षा देते हैं किसी को तो उसके बारे बताया जाए रहा है वो नहीं बताना चाहिए किसी व्यक्ति को और यहां जो बताया जा रहा है वो हरिनाम दिक्षा की बात हो रही है कि यदि कोई व्यक्ति छल प्रपंच करने वाला ठगने वाला किसी गुरू के पास जाता है और कहता है कि मुझे दिक्षा दे देजिए गुरु समझ जाते हैं कि ये विक्ति ऊपर ऊपर से नाटक कर रहा है भक्ति का वास्तों में ये भक्त थोड़ा भी नहीं है और उसको दिक्षा नहीं देते हैं नाम के प्रती श्रभ्द होने से हरी नाम सरलता से हरी नाम के प्रभाव से व्यक्ति मोणल भी वह तूष्रद्था बहुत महत्यकून होती है भक्ति चुकरूत शुरू होती होती श्रद्धा अगर नहीं है तो सारा ज्यान भी अगर प्राप्त कर लिए तो फाइदा नहीं होगा लेकिन यरी श्रद्धा है और उस व्यक्ति को संस्कृत नहीं आता है उसको इंग्लिश नहीं आती है उसको कोई भी डिग्री नहीं है उसके पास स्कूल कॉलेज भी नहीं गय प्रण्तु उसे श्रद्धा है ब्गवान में उसे खुरुब के प्रती श्रद्धा है और विश्वास है तो वह भगवध विश्वास नहीं है तो मुश्किल है कुछ भी करना वो बहुत सारा तर्क भी तर्क करके अंत में फिर से जीरो पर आ जाएगा इसलिए ऐसे वेक्ति के साथ ज्यादा उलजना नहीं है कि है बंदू जितने दिन पवित्र भगवान नम्में आपकी शर्दा नहीं है तब तक नाम ग्रहन करने के लिए तुम योगे नहीं हो यह दिक्षा की बात हो रही है प्रतिष्ठा प्राप्ति की इच्छा को त्यार करें दीन ही इन भावना को रिदय में धार्म के साथू और साधू से शास्त्र से अभी साथ हुआ से कैसे अरी नाम का स्रुण करते हैं यह साधू से कैसे हरी नाम का स्रुण जो भी भगवार विष्णु के नाम का मंत्र है वो सब के उपर यह लागू होता है पहली बार दूसरी बार जब हम भागवतम की चर्चा करते हैं तो वह भी क्या है यही हरी नाम की चर्चा ही है भागवतम की चर्चा करना तो यहां बताया जा रहा है कि शादू और शास्तर से हरी नाम की महिमा का श्रवन करना चाहिए सादू और शास्त हरिनाम के महिमा के वारे में हमिशा बताते हैं यदि हम भगवान की कोई लीला बता रहे हैं कोई चर्चा कर रहे हैं भगवान की ने गुबर्दन उठाया भगवान ने किसी असुर्ण का बद किया या भगवान कैसे अर्जुन का रत चला है ऐसे कोई बात हम अगर कर रहे हैं, तो हो क्या है हरी नाम? हरी नाम का शवण ही है, ऐसा नहीं है कि वो हरी नामका शवण नहीं है, हरी नहीं है अगवान के नाम में, रूप में, गुन में, लीला में, किसी भी चीज में कोई अंतर नहीं है, जो अच्छा लगता है, यदि किसी को कोई खास एक पर्टिकुलर लीला बहुत पसंद है, जैसे गोवर्दन परवत उठाना पसंद है, वो लीला या तो दामुदर लीला पसंद जब तुम्हारी भगवान नामे शद्दा होगी, तब एक प्रामाने गुरु भगवान नाम प्रदान करेंगे, जो कि महाधन है, सही बात है, शद्दा हीन व्यक्ति को अर्थ लाव की इच्छा से गुरु यदि नाम प्रदान करता है, तो वह नाम अपराधी होकर न रख हाँ, गुरु भी कई बार लोभी होते हैं, धन के लोभी, वह असली गुरु नहीं है, पाखण्डी है, समझ जाएगे, तो कभी कभी गुरु बहुत अमीर व्यक्ति को अपना शिश्य बनाते हैं, उस अमीर व्यक्ति में गुण नहीं है शिश्य बनने के, लेकि उसको तुमें जाएंगे शिश्य भी और गुरू भी दोनों एक साथ जाएंगे यदि प्रमादवश्च अनाधिकारी को नाम का उपदेश ब्रदान करता है तब गुरू को भैवित होना चाहिए ठीक है उस गुरू को वश्णों समाज में इस बात का विग्यापन करना चाहिए और उस दुष्ट असत शिश्य कात्रम त्याग करना चाहिए यदि गलती से ऐसा हो जाता है जो व timing डिक्षा का अधिकारी नहीं है उसे डिक्षा में जाती है तो गुरू को उसका त्याग करना चाहिए और बता दिना चाहिए कि यह वेक्टी सही नहीं है सब को बता देना चाहिए ताकि हर व्यक्ति उससे सावधान हो जाए और यदि ऐसा गुरू नहीं करते हैं तो गुरू भी अपराधी हैं और उनका भी पतन होगा माया में वो भी भसेंगे प्रभू आपने भी जिने हरी नाम का प्रचार करने की आगया प्रदान की उन्हें यहीं उपदेश दिया शद्धावान व्यक्ति को आप हरी नाम का उपदेश प्रदान करो और इस हरी नाम की अतुल्निय महिमा के द्वारा संपूर्ण देश कर्मा को भर दो श्रधावान जनिक करो नाम उकदेश नाम महिमा य कुर्ण कर सर्वदेश तो नाम का प्रचार तो करना है पर किसको श्रधावान को शद्धावान जना हे, शद्धावान जना हे हैना ये वला हमारा एक गीत है नदिया गोत्रुमे नित्यान दमाहा जना पातिया छे नाम हट्ता जीवेर कारना शद्धानाम शद्धावान जना हे, शद्धावान जना हे नित्यान प्रभु और हर्दास्थाक। दोनों मिलके हरी नाम का प्रचार करने चाते थे और उनको ऐसा करने के लिए चेताने महाप्रभु ने कहा था आ गया दिया था तो वो पुकारते थे लोगों को नाम हट लगाके नाम का बजार लगाके पुकारते थे लोगों को जो श प्राना धना है ऐसा कुछ है तो इस रधावान जैना है जैसे बाकी चीज़ों को खरीदमें के लिए धन की आवशकत्या हुती है, पैसा, पैसा हुआ उसी तरह हारी नाम को खरीदने के लिए श्रधा की आवशकत्या होती है। इसलीए खर्धा, च्छापूर और नित्यानुद प्रभू दोनों मिल के प्रचार करते थे और श्रद्धावान को फुकारते थे कि तुम लोग आकर के गुरू राग्याय होई कोडी एभीक्षा लहो कृष्णा बोलो कृष्णा कौरो कृष्णा शेक्षा यह पूरा गीत मैं नहीं गा रही तो कृष्ण का नाम लो कृष्ण के बारे में सुनो कृष्ण की शिक्षा प्राप्त करो और श्रद्धावान विक्थी आओ और नाम ले लो यह प्रचार कर रहे थे तो श्रद्धा कहोना अतियावश्यक है चोर वेश्या शठ आधी पापा सक्त जने छाड़ाई या पाप मती दिवेश्ण धाधाने चोर वेश्या शठ आधी जितने भी पाप पापी व्यक्ति हैं उनको उनकी पाप मती से मुक्त करवाकर शद्धा रूपी धन प्रदान करना चाहिए हरिदास ख्रकुण ने वेश्या को भी भक्त बनाय था और जो बहुत बड़ा पापी था जगाई मदाई उसको नित्यान प्रदू हरिदास ख्रकुण में मिलकर बक्त बनाया था तो कोई भी ईदै सकता है बङगवान का नाम और भक्त बन सकता है अपराद नहीं करने वाला होना चाहिए अगर आप सिधा साधा है और बहुत सारी गलतियां किया है पहले लेकिन वो गुरु के पास आके माफी मांगता है और कहता है कि आज से में गलती नहीं करूँगा तो वो हरी नाम का अधिकारी है जब वे इसमें द्रिड़ हो जाएंगे तब उन्हें पवित्र भगवान नाम का उपदेश करना चाहिए तो संपूर्ण देश में नाम का प्रचार करना चाहिए इस प्रकार कोई जटने महापरव की ऑग्या का पालन न करके अयोगी बैक्ति को नाम धन यानि दिक्ष्या प्रदान करता है तो वो अपराद के कारण न रखंड में जाता है गलत बैक्ति को हरी नाम नहीं देना चाहिए हम लोग भी अपरादी हैं अगर हम गलत रिक्ति को गुरु महराज के पास लेकर जाते हैं, गुरु महराज से ज्यादा हम अपरादी हैं, क्यों? क्योंकि गुरु महराज तो जानते नहीं है उसको, गुरु महराज तो हमारे पूलने पर दिक्षा दे दिये, तो कौन अपरादी हो गया? महराज नहीं यदि श्री गुरु से पवित्र भगवान नाम ले करके शिष्य नाम अपराद करता है तो इसमें गुरु को भी असर होता है गुरु की भी भक्ती रस में भक्ती रस के प्राप्ति में वाधा आती है ऐसा नहीं है कि सिर्फ शिष्य को असर होगा गुरु भी अगर शिष्य न अपने जगाई मधाई पर अपनी महत्कृपा कर दी है प्रथा हुने हरी नाम में श्रद्दा प्रदान की उसके बाद भगवान नाम उसे पवित्र भगवान नाम यानि दीक्षा प्रदान किया